फ्रेंड्स, क्विक गणित में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो class 10th का एक टॉपिक है उसको देखेंगे। सबसे पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे, उसके बाद हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स, उसके नेचर्स के बारे में पढ़ेंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन किसको बोलते हैं, तो a x square plus b x plus c equals to zero के फॉर्म में कोई भी इक्वेशन को हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं, जहां ए, बी और सी ये क्या होगा, रियल नंबर होना चाहिए और a is not equal to zero होना चाहिए। A is not equal to zero का मतलब होता है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कभी जीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना ही चाहिए। ये और ये जीरो हो सकता है लेकिन एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना ही चाहिए, तो उसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। मैक्सिमम पावर इसमें टू होना चाहिए। जैसे अगर कोई बोलता है कि five x square plus six x plus five equals to zero, ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। कोई अगर ये भी बोले कि five x square equals to zero, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्योंकि एक्स स्क्वायर मैक्सिमम पावर क्या है वेरिएबल का, टू, यानी कि ये क्वाड्रेटिक होगा। बट ज़रूरी नहीं है एक्स का टर्म और इसका टर्म होना चाहिए, एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना ही चाहिए एक, और इससे ज़्यादा पावर वाला नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्या है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को पहचानने का रूल, एक तो ये हो गया। दूसरा क्या, जो x का पावर है, जो वेरिएबल का पावर है, वो कभी निगेटिव नहीं होना चाहिए। वेरिएबल का पावर कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। वेरिएबल कभी भी रूट के अंदर नहीं होना चाहिए। ये सब भी ध्यान रखना है, क्योंकि क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि इसमें से पहचानिए कि कौन सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, कौन सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। तो सबसे पहले तो a x square plus b x plus c equals to zero के फॉर्म को हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं, जहाँ पे ए बी सी क्या है, रियल नंबर है, a is not equal to zero है, यानी कि एक्स स्क्वायर वाला टर्म रहेगा ही रहेगा। जैसे five x square plus six x plus five equals to zero, ठीक है। तो इसी तरह किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अगर वेरिएबल का पावर निगेटिव रहेगा तो वो क्वाड्रेटिक नहीं होगा। अगर वेरिएबल का पावर फ्रैक्शन में होगा वो भी निगेटिव नहीं होगा। अगर वेरिएबल रूट के अंदर है वो भी क्वाड्रेटिक नहीं होगा। ये ध्यान देना है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि रूट्स, रूट किसको बोलते हैं, roots of the quadratic equation, roots किसको बोलते हैं, रूट्स बोले, जीरोस बोले, ये क्या होता है।
तो एक चीज़ याद रखना है कि किसी भी इक्वेशन का जो मैक्सिमम पावर होता है, जैसे अगर हम बात करें, जैसे अगर हम बात करें कि a x square plus b x plus c में मैक्सिमम पावर क्या होगा, तो a x square plus b x plus c में मैक्सिमम पावर क्या होगा, टू होगा। तो इस इक्वेशन का दो आंसर आएगा, मतलब x के टू वैल्यू आएगा, एक आएगा अल्फा और एक आएगा बीटा। इसी को हम बोलते हैं इसका रूट्स, रूट्स बोलते हैं, इसी को हम ज़ीरोज़ बोलते हैं, इसी को हम आंसर बोल सकते हैं, इसी को हम सॉल्यूशन बोल सकते हैं, जो भी बोलना है आप बोल सकते हैं। मतलब कहने का ये है कि अगर किसी इक्वेशन का मैक्सिमम पावर टू है तो उसके टू रूट्स होंगे, मैक्सिमम पावर थ्री है तो उसके थ्री रूट्स होंगे, मैक्सिमम पावर फोर है तो फोर रूट्स होंगे। मतलब जितना पावर वेरिएबल का मैक्सिमम है उतना उसका रूट्स होगा, उतना उसका वैल्यू होगा, उतना आंसर उसका निकलेगा, उतना उसका जीरोज होगा। सब कुछ एक ही को बोलते हैं। तो ये Quadratic इक्वेशन है तो इसके टू रूट्स होंगे, अल्फा और बीटा, दोनों का नाम रख दिया अल्फा और बीटा, ठीक है, दो रूट्स। अब यहाँ पे अल्फा और बीटा निकालते कैसे हैं, तो एक तो सिंपल तरीका क्या है कि मिडिल टर्म को स्प्लिट करके हम निकालते हैं। दूसरा तरीका है कि x equals to, x equals to क्या होता है, minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. यहाँ से x के टू वैल्यू आएगा और ओ एक्स के टू वैल्यू जो होगा ये इस Quadratic इक्वेशन का रूट्स होगा, यानी कि अल्फा और बीटा का वैल्यू निकलेगा, अल्फा और बीटा का वैल्यू निकलेगा और यही दोनों रूट्स होगा इसका। उसके बाद ये ए बी और सी होता क्या है इसमें, तो याद रखना है कि एक्स स्क्वायर के साथ जो भी मल्टीप्लाई में होगा वो ए होगा, एक्स के साथ जो भी मल्टीप्लाई में होगा वो बी होगा, और जो कांस्टेंट टर्म होगा वो सी होगा। यानी कि ए किसको बोलेंगे, coefficient of x square, B किसको बोलेंगे, कोफिशिएंट ऑफ बी एक्स, और सी किसको बोलेंगे, कांस्टेंट टर्म को, कांस्टेंट टर्म। बी किसको बोलेंगे, कोफिशिएंट ऑफ बी, ए किसको बोलेंगे, coefficient of x square. Coefficient मतलब जिसका कोफिशिएंट पूछ रहा है उसको छोड़ के क्या उसमें है। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट मतलब एक्स स्क्वायर को छोड़ के क्या इसके साथ है, ए। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा, ए, एक्स का कोफिशिएंट क्या होगा, बी, और सी कांस्टेंट टर्म है। तो ये हो गया इसके रूट्स। अब हम लोग रूट्स के नेचर के बारे में पढ़ेंगे कि रूट्स रियल होगा, डिस्टिंक्ट होगा, इमेजनरी होगा, कैसे होगा, ठीक है। ये जो यहाँ पे x equals to minus b plus minus root under b square minus four a c है, इसी को हम बोलते हैं डी, डिस्क्रिमिनांट। क्या बोलते हैं? डिस्क्रिमिनांट। अभी हम लोग सीखेंगे उसके बारे में क्या होता है डिस्क्रिमिनांट। ये आप लोग क्रैश कोर्स की तरह समझ सकते हैं। देखिए, किसी भी Quadratic इक्वेशन का अगर डिस्क्रिमिनांट बोलेगा निकालने के लिए d, तो d equals to क्या होता है? B square minus four a c. किसी भी Quadratic इक्वेशन का डिस्क्रिमिनांट क्या होता है? B square minus four a c. और इसी डिस्क्रिमिनांट से हम डिसीजन लेते हैं कि रूट्स रियल होगा, डिस्टिंक्ट होगा या इमेजनरी होगा, जो भी होगा। कैसे? देखिए, हम क्या जानते हैं कि x बराबर क्या होता है? Minus b plus minus root under b square minus four a c by two a, हम जानते हैं। तो यहाँ से ध्यान दीजिए कि रूट के अंदर क्या है? B square minus four a c, जिसको हम बोलते हैं डी, डिस्क्रिमिनांट। तो इसके ऊपर डिपेंड करेगा रूट। अगर मान लेते हैं कि ये रूट के अंदर वाला पार्ट जीरो हो गया तो ये क्या बच गया? Minus b by two a, बस यही बच जाएगा। ये तो जीरो हो जाएगा, तो जीरो किसी में ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, आंसर क्या हो जाएगा? Minus b by two a. अगर मान लेते हैं पॉजिटिव हो गया तो इसमें एक बार जुड़ेगा एक बार घटेगा। तो इधर ध्यान से देखिए, पहला कंडीशन है कि अगर d बराबर जीरो हो गया, अगर d बराबर जीरो हो गया मतलब ये पार्ट मेरा ख़त्म हो गया, तो जो मेरा रूट होगा x बराबर वो क्या हो जाएगा? Minus b by two a comma minus b by two a. दोनों रूट्स यही होगा, रियल होगा और दोनों इक्वल होगा। तो जब भी d इक्वल्स टू जीरो होगा तो हम लिख सकते हैं roots are, roots are real and equal, ठीक है। मतलब दोनों रूट्स क्या होगा? रियल होगा और इक्वल होगा, ठीक है। क्योंकि d जब जीरो हो गया तब तो इधर कुछ बचा ही नहीं, एक बार जीरो को ऐड करो या जीरो को सब्ट्रैक्ट करो, आंसर तो minus b by two a minus b by two a ही होगा। तो डायरेक्ट हम निकाल सकते हैं x equals to minus b by two a, जो Quadratic इक्वेशन का रूट्स होगा। दूसरा क्या है कि अगर d ग्रेटर देन जीरो हो गया, d ग्रेटर देन जीरो हो गया, तो ध्यान से देखिए, अगर ये जीरो से बड़ा आ गया यानी कि वन टू थ्री फोर, तो क्या मान लेते हैं अगर फोर आ गया तो एक बार इसको ऐड करेंगे, एक बार इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब टू रियल रूट्स आएँगे, लेकिन दोनों अलग-अलग आएँगे क्योंकि एक बार ऐड करेंगे और एक बार सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे भी क्या आएगा, roots are real roots are real and distinct. क्या बोलते हैं? डिस-, डिस्टिंक्ट। मतलब अगर d का वैल्यू जीरो से बड़ा आएगा तो रूट्स रियल होगा और दोनों अलग-अलग होगा। क्यों अलग-अलग होगा? क्योंकि एक बार हम प्लस करेंगे और एक बार माइनस करेंगे तो अलग-अलग रूट्स आएंगे। ठीक है, तीसरा कंडीशन क्या है कि अगर d का वैल्यू जीरो से छोटा आ गया, अगर d का वैल्यू जीरो से छोटा आ गया, that means d less than zero, तो जब भी d का वैल्यू जीरो से छोटा होगा उस सिचुएशन में देखिए रूट के अंदर क्या होगा, निगेटिव टर्म्स आ जाएगा, और नूट, रूट के अंदर निगेटिव मतलब नॉट डिफाइन। ठीक है, तो रूट के अंदर निगेटिव नॉट डिफाइन मतलब यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख, लिख सकते हैं roots are imaginary, roots are imaginary. ठीक है, तो ये तीनों पॉइंट्स रूट्स के हैं जो कि पूछता है क्वेश्चंस में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी कई बार पूछा गया है कि रूट्स अगर रियल और डिस्टिंक्ट हो तो इसका वैल्यू बताइए, रूट्स अगर, अ, रियल हो और इक्वल हो तो इसका वैल्यू बताइए, रूट्स डी का वैल्यू अगर लेस देन जीरो है तो क्या होगा। बहुत सारे सिचुएशंस पूछता है। तो ये तीनों कंडीशंस याद रखना है कि अगर डिस्क्रिमिनेंट यानी कि d इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा तो roots are real and equal, अगर d ग्रेटर देन जीरो होगा तो roots are real and distinct, और अगर d लेस देन जीरो हुआ तो रूट्स आर इमेजिनरी होगा। ठीक है, यहाँ तक आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। अभी इस पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो समझ में आएगा ना। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्या है, If the quadratic equation ax square plus bx plus c equals to 0 has two real and equal roots, then c is equal to. क्या बोल रहा है कि एक quadratic equation है ax square plus bx plus c equals to 0 has two real and equal roots, has two real and equal roots. तो रियल और इक्वल रूट्स के लिए कंडीशन क्या था, d बराबर, d बराबर क्या था, जीरो था। तो d बराबर जीरो था तो बोल रहा है कि c का वैल्यू क्या होगा। हम जानते हैं कि जब रूट्स रियल और इक्वल होता है तो उस सिचुएशन में जो x का वैल्यू होता है, रूट्स का वैल्यू होता है, वो क्या होता है, minus b by two a. दोनों क्या होता है, minus b by two a. अभी हमने देखा ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, डायरेक्ट पूछ लिया ऑब्जेक्टिव में कि अगर a x square plus b x plus c बराबर जीरो है तो उस सिचुएशन में रूट्स क्या होगा। तो हम जानते हैं कि जब रूट्स रियल और इक्वल है तो डी एक्स बराबर क्या होगा, minus b by two a कहाँ से होगा, तो एक्स बराबर हम जानते हैं कि minus b plus minus root under d, d लिखो या b square minus four a c by two a. जब यही जीरो हो गया, जब ये जीरो हो गया तो बस इतना सा बचा, तो यही तो मेरा रूट्स हो जाएगा, क्योंकि इसको जीरो में ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो इतना ही आंसर आएगा। तो ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन है जो आप कर सकते हैं इस नेचर ऑफ द रूट्स पे, ठीक है। एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, two x square minus four x plus three equals to zero and hence find the nature of its root. Equation है two x square minus four x plus three, क्या है two x square minus four x plus three equals to zero. तो हमें इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स का नेचर पता करना है। तो रूट्स के नेचर पता करने के लिए सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, डी निकालते हैं, क्योंकि डी से ही किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का नेचर पता चलता है। तो डी को निकाल लेते हैं, तो डी इक्वल्स टू क्या होता है, b square minus four a c. तो बी क्या है मेरा, माइनस फोर। बी किसको बोलते हैं हम, एक्स का कोफिशिएंट, तो एक्स के साथ जो भी मल्टीप्लाई में है साइन के साथ ले लेंगे, तो माइनस फोर का square minus four a c, तो फोर इंटू ए क्या हो गया, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, मतलब एक्स स्क्वायर के साथ जो मल्टीप्लाई में है, तो टू इंटू सी क्या है, कांस्टेंट टर्म थ्री, तो थ्री यहाँ पे लिख दिए। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन माइनस फोर टू जा एट एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस ट्वेंटी फोर, मतलब क्या हो जाएगा माइनस एट। डी का वैल्यू अगर लेस देन जीरो यानी कि आता है, हमने पढ़ा, तो उस सिचुएशन में रूट्स कैसा होता है, roots will be imaginary, roots will be, ठीक है, रूट्स विल बी इमेजनरी, ठीक है। ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, तो आप देख सकते हैं, मतलब हमको कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे देगा और बोल देगा वो कि रूट्स रियल है, या पूछेगा पहले कि रूट्स रियल है, रूट्स इक्वल है, रूट रियल और डिस्टिंक्ट है, रूट्स इमेजनरी है, तो तीनों कंडीशन हमको पता है, वो कंडीशन अप्लाई कर देंगे। कभी-कभी इसमें कैसा क्वेश्चन पूछता है कि कभी-कभी जैसे यहाँ पे दे देता है कि यहाँ पे क्या है, plus k x plus k x दे दिया और बोल दिया कि बताइए कि इस इक्वेशन का रूट्स रियल और इक्वल है, तो उस सिचुएशन में के का क्या वैल्यू होगा। तो उस सिचुएशन में के का क्या वैल्यू होगा, हम जानते हैं कि जब रूट्स रियल और इक्वल होता है, जब रूट्स रियल और इक्वल होता है, जैसे एक क्वेश्चन ऐसा देख लेते हैं, क्वेश्चन है मेरे पास two x square plus k x plus three equals to zero और वो बोल रहा है कि रूट्स रियल और इक्वल होगा, तो बताइए के का क्या वैल्यू होगा। तो हम जानते हैं रूट्स जब रियल और इक्वल होता है तो d इक्वल्स टू क्या हो जाता है, zero. D equals to D का, डी का वैल्यू हम जानते हैं क्या होता है, b square minus four a c. तो b square minus four a c बराबर जीरो होगा, क्योंकि बोल दिया है रूट्स रियल और इक्वल है। बी क्या है मेरा, तो k square minus four into two into three बराबर जीरो, तो के स्क्वायर बराबर ये सारा उधर चला जाएगा, फोर टू जा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो के इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, रूट अंडर ट्वेंटी फोर। तो के का जो वैल्यू है ना वो आ जाएगा रूट अंडर ट्वेंटी फोर, क्योंकि रूट्स रियल और इक्वल बोला है। तो जो भी कंडीशन बोलेगा उस कंडीशन को यहाँ पे हम रख देंगे और उस पे हम वैल्यू पुट करके के का या किसी भी चीज़ का वैल्यू निकाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के वही देखेंगे। अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन से रिलेटेड कुछ और कॉन्सेप्ट्स को देख लेते हैं। जैसे है यहाँ पे a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो हम जानते हैं कि इसके टू रूट्स होंगे क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, एक अल्फ़ा होगा और एक बीटा होगा। तो फॉर्मूला याद रखना है कि alpha plus beta equals to होता है माइनस बी बाय ए। ये बी क्या है मेरा, एक्स का कोफिशिएंट, और ए क्या है मेरा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। अल्फ़ा इंटू बीटा होता है सी बाय ए। सी क्या है मेरा कांस्टेंट टर्म, ए क्या है मेरा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। कभी-कभी क्या होता है, अल्फ़ा और बीटा टू रूट्स दिया हुआ होता है और बोलता है कि इससे इक्वेशन बनाइए। जैसे यहाँ पे अल्फ़ा दे रखा है और बीटा दे रखा है और बोलेगा कि इससे इक्वेशन बताइए, सिर्फ रूट्स दे रखा है और बोलेगा कि इक्वेशन लिखिए कौन सा होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो इक्वेशन का ये फॉर्मूला होता है, ये होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equals to zero. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम बना सकते हैं। जब भी टू रूट्स गिवन है अल्फ़ा और बीटा और बोलेगा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बताइए इसका, तो x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equals to zero. एक एग्जाम्पल से ये दोनों चीज़ क्लियर करते हैं।
जैसे एक इक्वेशन है x square plus ten x plus twenty four equals to zero, तो यहाँ पे अगर बोलेगा कि अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होगा, तो अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी बाई ए, और माइनस बी बाई ए का मतलब क्या हो जाएगा माइनस टेन बाय वन, तो आंसर आ जाएगा माइनस टेन, यानी कि अल्फ़ा प्लस बीटा इस इक्वेशन का क्या हो जाएगा minus ten. Alpha into beta क्या होता है सी बाय ए, और सी मेरा क्या है ट्वेंटी फोर, ए क्या है वन, तो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अब मान लेते हैं कि एक इसका रूट्स क्या आ गया माइनस टेन, मतलब अल्फ़ा का वैल्यू क्या आ गया, यहाँ पे देखिए अल्फ़ा का वैल्यू क्या आ गया माइनस टेन और बीटा का वैल्यू क्या आ गया ट्वेंटी फोर। अगर ये हमको नहीं पता रहता, सिर्फ इतना पता रहता, ठीक है, अगर सिर्फ अल्फ़ा और बीटा पता रहता और बोलता कि बताइए ये इक्वेशन क्या था, इक्वेशन को हम हटा देते हैं, ये इक्वेशन देखना, मान लीजिए ये इक्वेशन नहीं दिया रहता, सिर्फ अल्फ़ा और बीटा दिया रहता, तो इक्वेशन कैसे निकालते, तो x square minus alpha plus beta, alpha कितना है minus ten plus twenty four plus alpha into beta, alpha into beta मतलब क्या हो जाएगा minus ten into twenty four, अब बराबर क्या हो जाएगा ज़ीरो, है ना। तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस प्लस हो जाएगा, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equals to zero, alpha into beta क्या हो जाएगा सी बाई ए, हाँ ऐसे करो, वो अल्फ़ा प्लस बीटा था, यहाँ अल्फ़ा, हाँ वो जो टेन का वैल्यू आया था, सॉरी वो आया था alpha plus beta equals to, और एक आया था alpha into beta equals to आया था ट्वेंटी फोर। यहाँ अल्फ़ा और बीटा की बात करें, सिर्फ अगर अल्फ़ा और बीटा दे रखा है, मान लीजिए अल्फ़ा दे रखा है थ्री और बीटा दे रखा है फोर, और बोलेगा कि बताइए इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगा, तो कुछ नहीं, इस फॉर्मूला पे लगा देंगे, ये हो जाएगा x square minus alpha plus beta मतलब क्या हो जाएगा थ्री प्लस फोर, ठीक है, into x plus alpha into beta क्या हो जाएगा थ्री इंटू फोर बराबर जीरो, तो ये हो जाएगा x square minus seven x plus twelve equals to zero. इसकी अगर बात करें तो ये हो जाएगा x square minus alpha plus beta ही दे रखा है, तो अल्फ़ा प्लस बीटा क्या दे रखा है माइनस टेन, तो minus ten into x plus alpha into beta ही दे रखा है ट्वेंटी फोर, तो डायरेक्ट यहाँ twenty four equals to zero, तो ये हो जाएगा x square plus ten x plus twenty four बराबर जीरो। ये ऐसे हम निकाल सकते हैं। यानी कि अगर हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन पता है तो उसके रूट्स, उसके रूट्स का नेचर, ठीक है, इक्वेशंस कैसे बना सकते हैं, alpha plus beta, alpha into beta कैसे निकाल सकते हैं, किसी का वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं जब नेचर गिवन हो, तो सारे टाइप के हमने देख लिया है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस देखेंगे।
Thank you.